Welcome back to our YouTube channel Diploma world. तो आज के इस वीडियो में आपको यूपीबीटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं e commerce and digital marketing के। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में आने वाले हैं और बहुत महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ यार आप सारे क्वेश्चन को अच्छे से करके जाइए ताकि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकें। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरी सभी यूपीबीटी के जितने भी स्टूडेंट जो हमारे चैनल पर पहले विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। पहला क्वेश्चन है, what do you mean by e commerce and advantage and disadvantage. आपको बताना है कि ई कॉमर्स क्या होता है, साथ ही साथ ई कॉमर्स के फ़ायदे क्या हैं और नुकसान क्या हैं। देखो कोई भी चीज़ होती है उसके फ़ायदे भी होते हैं, नुकसान भी होते हैं। तो ई कॉमर्स के आ, कुछ फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी, वो आपको यहाँ पे बताने हैं। पाँच नंबर आपके यहाँ पे पक्के हो जाएंगे। ये ये क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है, या ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से आ जाए कि what do you mean by e commerce explain, या what do you mean by e commerce define e commerce. ठीक है, तो ये क्वेश्चन किसी तरीके से भी पूछा सकता है, लेकिन क्वेश्चन ये आएगा ज़रूर। सेकंड क्वेश्चन है, describe various threats of e commerce. E commerce में कौन कौन से थ्रेट्स होते हैं वो आपको बताने हैं। Define cyber law. Cyber law क्या होता है, साइबर क्राइम क्या होता है, वो मैं यहाँ पे लिखना भूल गया हूँ। एक क्वेश्चन और है साइबर क्राइम। साइबर लॉ और साइबर क्राइम में दोनों में डिफरेंस पूछने को आ सकता है। साइबर लॉ अलग से पूछने को आ सकता है, साइबर क्राइम अलग से पूछने को आ सकता है। तो आप इसको अच्छे से तैयार करके जाएं। इंटरनेट, एक्स्ट्रानेट और इंट्रानेट, इन तीनों में आपको डिफरेंस मिल सकता है और या फिर डिफाइन करने को कि इंटरनेट क्या होता है, एक्स्ट्रानेट क्या होता है, इंट्रानेट क्या होता है। ठीक है, what is peer to peer and server based network. Peer to peer और सर्वर बेस्ड नेटवर्क क्या होते हैं वो आपको बतानी है। नेक्स्ट है what is networking in e commerce. E commerce में नेटवर्किंग क्या होती है वो आपको यहाँ पे बतानी है। What do you understand by business model, define all types. Business model के जितने भी टाइप्स हैं वो आपको यहाँ पे डिफाइन करने हैं। नेक्स्ट है define C to C, consumer to consumer, C to B consumer to business, B to C business to consumer, B to B business to business, G to B government to business, G to C government to consumer या गवर्नमेंट टू कस्टमर। तो ये सारे आपको डिफाइन करने आने चाहिए, सारे सबके बारे में आपको पता होना चाहिए, इनमें से आपको पूछा जाएगा। Write the method to developing e commerce. आपको बताना है कि ई कॉमर्स को डेवलप करने के लिए क्या क्या मेथड होता है। ठीक है, तो यही टॉप के नाइन क्वेश्चन, ये थे टॉप के नाइन क्वेश्चन। और आगे हम चलते हैं, चलिए explain four C. Four C's आपको बतानी है, फोर सीज कौन कौन सी होती हैं। What is content management और डिफाइन कॉल सेंटर। बताना कि कंटेंट मैनेजमेंट क्या होता है और कॉल सेंटर क्या होता है। ठीक है, तो यही सारे क्वेश्चंस हैं जो आपको आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और इस बार भी बहुत उम्मीद है आपके पूछे जाने की। इनमें से अगर आप ये सारे क्वेश्चंस करके जाओगे तो आप कम से कम तीस प्लस नंबर मेरी इस वीडियो से ही ला सकोगे। तो चलिए मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में। ध्यान रखें अपना, बाय बाय।